दोस्तों वर्ल्ड कप 2019 से जुड़ी सभी लेटेज न्यूज पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बगल का बेल आइकन भी ध्यान से जरूर दबाईए दोस्तों अगर आप भी महिंदर सिंगध होनी को एक महान खिलाड़ी मानते हैं तो प्लीज इस वीडियो को अभी दिल से लाइक कर दीजे दोस्तों वर्ल्ड कप 2019 के 40वे मैच में भारतीय टीम ने बंगलादेश पर 28 रणों से शांदार जीत दर्ज कर ली है बर्मिंगम में खेले गए इस मैच में भारत ने टौस जीत कर पहले बल्लेवाजी करते हुए 314 रन बनाए जवाब में बंगलादेश की टीम निर्धारित 286 रनों पर सिमट गई इस जीत के साथ ही भारतीय टीम सेमी फाइनल में पहुँचने वाली अब दूसरी टीम बन गई है अब दोस्तों आपको बता दें कि ये मैच हारने के बाद बंगलादेश टीम के आल राउंडर शाकेवाल हसन ने एक बड़ा बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि भारतीय टीम ने हमसे अच्छा प्रजर्शन किया इसलिए वो ही जीत के हगदार थे हमारे गेंद वाजों ने इस मैच में काफी रन लुटाए जिसकी वज़ा से बल्ले बाजी में हम पर दबावाया इसके बाद अगर हमारे ओपनर्स अच्छी वल्ले वाजी करते तो हो सकता था कि हम ये मकाबला जीत जाते लेकिन जस्प्रीत गुमरा ने अकेले ही हमारे बल्ले वाजों की धज़ियां उड़ा दी और हम ये मैच आर गए दोस्तों शाकिब ने आंगे मजा की अंदाज में ये भी कहा कि वैसी इस मैच में हमारे साथ बेइमानी भी हुई है क्योंकि भारती टीम एक कप्तान नहीं बल्कि चार-चार कप्तानों के साथ खेल रही थी जी हाँ पहले कप्तान तो विराट कोहिली हैं इसके बाद रोहिच शर्मा भी कप्तानी कर लेते हैं और अंत में महिंदर सिंग धोनी तो दो दो कप्तानों के बराबर हैं विकेट के पीछे से खड़े ओकर धोनी कप्तानी करते गए और हम मैच हारते गए इसलिए इस मैच में कप्तानी करके धोनी ने हमारे साथ बेईमानी भी की है दोस्तों अंतमे शाकिब ने ये भी कहा कि धोनी अगर किसी भी टीम में हो तो इस टीम के जीतने के चांसे काफी जादा बढ़ जाते हैं क्योंकि वो अपने अनभाव का पूरा इस्तिमाल करते हुए टीम को जीत दिलाते हैं दोस्तों वैसे आपको इस मैच में महिंदर सिंग धोनी की कप्तानी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताईए अब दोस्तों आपको बता दें कि इस मैच के दोरान 87 साल की एक बुज़र्ग महिला किरकेट फैन ने सभी का दिल जीत लिया उनके इस जज़वे को हर कोई सलाम कर रहा है जब वो अपने देश के क्रिकेटर्स को सपोर्ट करने के लिए वील्चेर पर बैट कर स्टेडियम पहुंची जी हाँ सताजी साल की इस महिला क्रिकेट फैन का नाम चारूलता पटेल है उन्होंने टीम इंडिया को जम कर सपोर्ट किया और इस दोरान वो बेहत खुश नजर आई अब दोस्तों आपको बता दें कि मैच खत्म होने के बाद भारती डीम के कप्तान विराट कोहिली और उप कप्तान रोहिट शर्मा ने अपने इस बुजर्ग फैन से मुलाकात करके एक बार फिर से सभी का दिल जीत लिया पूरी दुनिया रोहित और कोहिली को इसके लिए सलाम कर रही है जहां आप देख सकते हैं कि किस तरह विराट कोहिली ने पहले उन्हें हैलो कहा और उसके बाद उनसे कुछ देर बाद भी की और रोहित ने भी कुछ ऐसा ही किया और दोस्तों इसके बाद ये नजारा देखकर हर किर्केट प्रेमी बहुत खुश हुआ और ऐसा करके कोहिली और रोहित ने अपने फैंस के साथ साथ विरोधियों का भी दिल जीत लिया दोस्तों वैसे आपको रोहित और कोहिली का ये खास मूमेंट कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताईए तो दोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर ये वीडियो अच्छे लगा हो तो प्लीज अभी इसे लाइक कर दीजे और शेयर भी कर दीजे और वर्ल्ड कप 2019 से जणी सबी नीज पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और उसके बगल का बेल ये बाय बाय